नमस्कार, मैं Sunita KATHA MANTHAN में आप सबका स्वागत करती हूँ। KATHA MANTHAN में आज सुनिए प्रेमचंद्र जी की एक लघु कहानी गुरुमंत्र। प्रेमचंद्र जी की अन्य कहानियाँ आपको हमारे प्लेलिस्ट से मिल जाएंगी, जिसका लिंक आपको एंड स्क्रीन पर मिल जाएगा। आप वहां जाकर के चेक कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं गुरुमंत्र। घर के कलह और निमंत्रणों के अभाव से पंडित चिंतामणि जी के चित्त में वैराग्य उत्पन्न हुआ और उन्होंने संन्यास ले लिया। तो उनके परम मित्र पंडित मो-, मोटे राम शास्त्री जी ने उपदेश दिया, मित्र, हमारा अच्छे अच्छे साधु महात्माओं से सत्संग रहा है। यह जब किसी भले मानस के द्वार पर जाते हैं तो गिड़गिड़ाकर हाथ नहीं फैलाते और झूठ मूठ आशीर्वाद भी नहीं देने लगते कि नारायण तुम्हारा चोला मस्त रखे, तुम सदा सुखी रहो। अरे यह तो भिखारियों का दस्तूर है। संत लोग द्वार पर जाते हैं और जाते ही कड़क कर हाक लगाते हैं, जिससे घर के लोग चौंक पड़े और उत्सुक होकर द्वार की ओर दौड़े। मुझे दो चार वाणियां मालूम है, जो चाहे ग्रहण कर लो। गुदड़ी बाबा कहा करते थे, मरे तो पांचों मरे। यह ललकार सुनते ही लोग उनके पैरों पर गिर पड़ते थे। और सिद्ध बाबा की हाँक बहुत उत्तम थी, खाओ पियो चैन करो पहनो गहना, पर बाबा जी के सोटे से डरते रहना। और नंगा बाबा कहा करते थे, दे तो दे, नहीं दिला दे, खिला दे, पिला दे, सुला दे। यह समझ लो कि तुम्हारा आदर सत्कार बहुत कुछ तुम्हारी हाँक के ऊपर है। और क्या कहूँ, भूलना मत, हम और तुम बहुत दिनों तक साथ रहे, सैकड़ों भोज साथ खाए। जिस न्योते में हम और तुम दोनों पहुंचते थे, लाग डांट से एक दो पत्तल और उड़ा ले जाते थे। तुम्हारे बिना अब मेरा रंग ना जमेगा। ईश्वर तुम्हें सदा सुगंधित वस्त्रें दिखाए। चिंतामणि की इन वाणियों में एक भी पसंद नहीं। बोले, मेरे लिए कोई वाणी सोचो। मोटे राम, अच्छा यह वाणी कैसे है? ना दोगे तो हम चढ़ बैठेंगे। चिंतामणि, हाँ मुझे बहुत पसंद है, तुम्हारी आज्ञा हो तो इसमें काट छाट करूं? हाँ हाँ करो, मोटे राम ने कहा। चिंतामणि, अच्छा तो इस भांति रखो, ना देगा तो हम चढ़ बैठेंगे। मोटे राम उछल कर, नारायण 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 जानता है यह वाणी अपने रंग में निराली है। भक्ति ने तुम्हारी बुद्धि को चमका दिया। भला एक बार ललकार कर कहो तो देखे कैसे ते कहते हो।
चिंतामणि ने दोनों कान उंगलियों से बंद कर लिए और अपनी पूरी शक्ति से चिल्लाकर बोले, ना देगा तो चढ़ बैठूंगा। यह नाद ऐसा आकाश भेदी था कि मोटे राम भी सहसा चौंक पड़े। चमगादड़ घबराकर वृक्षों पर से उड़ गए, कुत्ते भौंकने लगे। मोटे राम, मित्र, तुम्हारी वाणी सुनकर मेरा तो कलेजा ही कांप उठा। ऐसी ललकार कहीं सुनने में ना आई। तुम सिंह की भांति गरजते हो। वाणी तो निश्चित हो गई, अब कुछ दूसरी बातें बताता हूँ, कान देकर सुनो। साधुओं की भाषा हमारी बोलचाल से अलग होती है। हम किसी को आप कहते हैं, किसी को तुम। साधु लोग छोटे बड़े, अमीर गरीब, बूढ़े जवान सबको तू ही कहकर पुकारते हैं। माई और बाबा का सदैव उचित व्यवहार करते रहना। यह भी याद रखो कि सादी हिंदी कभी मत बोलना, नहीं तो मरम खुल जाएगा। टेढ़ी हिंदी बोलना, यह कहना कि माई मुझको कुछ खिला दे, साधु जनों की भाषा में ठीक नहीं। पक्का साधु इसी बात को यूं कहेगा, माई मेरे भोजन को भोजन करा दे, तेरे को बड़ा धर्म होगा। चिंता मित्र, हम तो तेरे को कहाँ तक जस गावें, तेरे ने मेरे साथ बड़ा उपकार किया है। यूं उपदेश देकर मोटे राम विदा हुए। चिंतामणि जी आगे बढ़े तो क्या देखते हैं, एक गांजे भांग की दुकान के सामने कई जटाधारी महात्मा बैठे हुए गांजे में दम लगा रहे हैं। चिंतामणि को देखकर एक महात्मा ने अपनी जयकार सुनाई, चल चल चल, जल्दी लेके चल, नहीं तो अभी करता हूँ बेकल। एक दूसरे साधु ने कड़क कर कहा, अरे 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 धम, आए पहुंचे हम, अब क्या है गम। अभी यह कड़ाका आकाश में गूंज ही रहा था कि तीसरे महात्मा ने गरज कर अपनी वाणी सुना दी, देश बंगाला, जिसको देखा ना भाला, चटपट भर दे प्याला। चिंता मसी चिंतामणि से अब ना रहा गया। उन्होंने भी कड़क कर कहा, ना देगा तो चढ़ बैठूंगा। यह सुनते ही साधुजन ने चिंतामणि का सादर अभिवादन किया। तत्क्षण गांजे की चिल्लम भरी गई और उसे सुलगाने का भार पंडित जी पर पड़ा। बेचारे बड़े असमंजस में पड़े। सोचा अगर चिल्लम नहीं लेता तो अभी सारी कलई खुल जाएगी। विवश होकर चिल्लम ले ली, किंतु जिसने कभी गांजा ना पिया हो वह बहुत चेष्टा करने पर भी दम नहीं लगा सकता। उन्होंने आंखें बंद करके अपनी समझ में तो बड़े जोरों से दम लगाया। चिल्लम हाथ से छूटकर गिर पड़ी, आंखें निकल आई, मुंह से फिचकर निकल आया, मगर ना तो मुंह से धुएं का बादल निकला और ना चिल्लम ही सुलगी। उनका यह कच्चापन उन्हें साधु समाज से च्युत करने के लिए काफी था। दो तीन साधु झल्लाकर आगे बढ़े और बड़ी निर्दयता से उनका हाथ पकड़कर उठा लिया।
एक महात्मा, अरे तेरे को धिक्कार है। दूसरा महात्मा, तेरे को लाज नहीं आती, साधु बना है मूरख। पंडित जी लज्जित होकर समीप के एक हलवाई की दुकान के सामने आ बैठे और साधु समाज ने खंजड़ी बजा बजा कर यह भजन गाना शुरू किया। माया है संसार सवालिया, माया है संसार, धर्माधर्म सभी कुछ मिथ्या, यही ज्ञान व्यवहार, सवालिया माया है संसार। गांजे भंग को वर्जित करते हैं उन पर धिक्कार, सवालिया माया है संसार।
ली मेरा गोलू गोलू छो गया।